Hey guys welcome to my YouTube channel RoundRobin. आज के मैं इस वीडियो में Cognizant GenC Developer की interview experience third round questions लेके आया हूं। इस वीडियो में थर्ड राउंड में क्या क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, इंटरव्यूअर ने डायरेक्ट बोल दिया है कि इस राउंड के बाद कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। थर्ड राउंड के बाद डायरेक्ट ऑफर लेटर आपको मिल जाएंगे वन वीक के अंदर। Yes guys, so big update है, Big News है आप लोग के लिए। जिनका भी थर्ड राउंड हो गया है वो लोग वेट करें, टेन डेज के अंदर आपको ऑफर लेटर मिल जाएंगे। एंड ये राउंड क्यों लिया जा रहा है, थर्ड राउंड क्यों हो रहा है, सो इस पे भी अपडेट दूंगा। इंटरव्यूअर ने क्या बोला है वो सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। क्या क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं थर्ड राउंड में, थर्टींथ ऑफ नवंबर को क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं थर्ड राउंड में GenC के, एंड सेकंड राउंड में क्या हो रहा है, एंड फर्स्ट राउंड भी कुछ स्टूडेंट का भी नहीं हुआ है तो वो स्टूडेंट क्या करे, हमारे जो Cognizant के इंटरव्यू क्वेश्चंस अपडेट है, Interview Experience वाले वीडियो है फर्स्ट राउंड के लिए। जैसे ये वीडियो आप देख सकते हो, इसमें T R and H R questions दोनों है। फर्स्ट राउंड में आपके एच आर क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं। फिर यहाँ भी है T R interview experience first round के, एंड यहाँ भी है GenC फर्स्ट राउंड के Interview Experience. तो तीन वीडियो है फर्स्ट राउंड के लिए, तो जिनका फर्स्ट राउंड नहीं हुआ वो ये तीनों वीडियो देखे, एंड जो सेकंड राउंड और थर्ड राउंड के लिए वो ये वीडियो और ये वीडियो दोनों वीडियो आपको देखना है। Okay, so Cognizant HR interview experience video and Cognizant TR round result out video, so ये दोनों वीडियो देखना है सेकंड और थर्ड राउंड के लिए, एंड फर्स्ट राउंड के लिए एक दो थ्री ये तीनों वीडियो देखना है। ओके, सो आज के वीडियो में सब कुछ सारे डाउट क्लियर करेंगे। आज थर्टीन ऑफ नवंबर को थर्ड राउंड में क्या क्वेश्चंस पूछे गए एंड इसके बाद डायरेक्ट ऑफर लेटर है एंड उसके रिगार्डिंग जितने भी डाउट है सब कुछ इस वीडियो में क्लियर करेंगे। उससे पहले मैं बोल दूं कि अगर आपने महिंद्रा राइस कंपनी के लिए नहीं अप्लाई किया तो प्लीज अप्लाई करें, अच्छी हायरिंग अपडेट है। TCS फेज टू की एग्जाम डेट आउट हो चुकी है, कल से उसका एग्जाम स्टार्ट है। तो क्या इसके न्यू टेस्ट स्ट्रक्चर है, क्या गाइडलाइंस है, आप ये वीडियो जरूर देखें उसके लिए। एंड अभी भी अप्लाई लिंक एक्टिव है फेज टू TCS हायरिंग के लिए 2020 एंड 2021 बैच स्टूडेंट। तो अगर आपने अप्लाई नहीं किया, अप्लाई फॉर ड्राइव अभी भी ओपन है, आप कर सकते हैं। 30 नवंबर तक अप्लाई लिंक एक्टिव है। विप्रो की इंटरव्यू किसी भी स्टूडेंट का अगर होने वाला है तो विप्रो की Interview Experience वीडियो आपको देखना है। किसी का विप्रो इंटरव्यू नहीं हुआ था तो वो रिशेड्यूल जल्द होगा, उस पर मैं बिग अपडेट एक वीडियो लेके आने वाला हूँ बहुत जल्द, आज रात में या कल मॉर्निंग में सारे डाउट उसमें क्लियर होगा। बट अभी भी जिसका इंटरव्यू होने वाला है या शेड्यूल हो चुका है तो विप्रो की ये इंटरव्यू क्वेश्चन एक्सपीरियंस आपको देखना है। ये नवंबर वीक का ही ये सारे इसमें क्वेश्चन है। अभी जो लास्ट वीक में जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं विप्रो, इलाइट, टीआर और एचआर राउंड में, वो सारे क्वेश्चंस इस वीडियो में मर्ज है। ओके, एंड आप हमारा रिसेंट वीडियो जरूर चेक करें। माइंडट्री का जिसका भी एग्जाम है उसको ये वीडियो फॉलो करना है। एग्जाम पैटर्न के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना है, वहाँ पे सारे वीडियो आपको मिलेंगे जिससे आप इजीली क्रैक कर सकते हो, सारे रिसोर्सेज मिलेंगे माइंडट्री एग्जाम के लिए। टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन करो, Telegram group, वहाँ पे आपको हेल्प मिल जाएंगे। ओके, कोई भी डाउट है तो आप वीडियो पे कॉमेंट करके पूछ सकते हो। ओके, तो आज की आज आते हैं, आज थर्टीन ऑफ नवंबर के interview questions experience, Cognizant third round interview experience क्या क्वेश्चंस पूछे गए। सो I just, ये इंटरव्यू स्टूडेंट का मैसेज है, I just done my third round interview, Which was again document verification only. So सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया कराया जा रहा है आज थर्टीन ऑफ नवंबर को थर्ड राउंड में। They said within one to two weeks you will get result. So एक से दो वीक में आपको रिजल्ट मिल जाएगा, ऐसा इंटरव्यू ने बोला है। और इसके बाद आ, कोई भी राउंड नहीं है थर्ड राउंड के बाद। एंड गाइस मैं एक चीज़ और बोल दूं कि मैंने रिजल्ट के बारे में कल ही आप लोग को बता दिया था लास्ट वीडियो में कि आप लोग को एक वीक के अंदर आपको ऑफर लेटर मिल जाएंगे। तो यहाँ पे उन्होंने इंटरव्यूअर बोला है कि आपको रिजल्ट मिल जाएंगे। और ये थर्ड राउंड लास्ट राउंड है एंड थर्ड राउंड में भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ओनली हुआ है, जो कि सेकेंड राउंड में भी हुआ था। सेकेंड स्टूडेंट का देखते हैं Experience. सर सेकेंड राउंड में जो हुआ थर्ड राउंड में भी वही हुआ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ओनली। सो इसका सेकेंड राउंड हुआ था कल, तो आज इसका थर्ड राउंड में भी सेम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही हुआ। तो आज थर्टीन ऑफ नवंबर को क्या हो रहा है, थर्ड राउंड में सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है बस। ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को कल क्या हुआ था थर्ड राउंड में, थर्ड राउंड में कल आ, कुछ क्वेश्चंस पूछे गए थे जो मैं ऑलरेडी वीडियो बनाया था कल के लिए। तो कल मैं बता दूं कि थर्ड राउंड में कल क्वेश्चंस जो पूछे गए थे वो था प्रोजेक्ट, इंटर्नशिप एंड इंट्रोडक्शन के बारे में, और जो क्वेश्चंस था वो था टीआर और एचआर से रिलेटेड भी क्वेश्चंस था थर्ड राउंड में। ओके, सो आप लोग ने देखा होगा, बट आज थर्ड राउंड में आ, सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है। सो, आज भी एक दो स्टूडेंट से क्वेश्चंस पूछे गए, बट एचआर के बेसिक क्वेश्चंस पूछे गए। एचआर के क्वेश्चंस आज के भी राउंड में पूछे गए, इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट वगैरह पूछे गए, बट मोस्टली स्टूडेंट का, मैं 95% स्टूडेंट का आज थर्ड राउंड में ओनली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ है। और ये लास्ट राउंड है एंड मोस्ट प्रॉब्ली ये एलिमिनेशन राउंड नहीं है और इसके बाद डायरेक्ट आपको ऑफर लेटर मिलेगा। सो कंक्लूजन पे आ जाते हैं जहां तक मुझे लग रहा है। So Cognizant GenC interview hiring process only in two round. So दो ही राउंड है GenC interview हायरिंग प्रोसेस का, ठीक है। फर्स्ट जो टीआर राउंड है जिसमें आपके टीआर क्वेश्चंस होते हैं, प्लस वो एचआर क्वेश्चंस भी कुछ पूछ सकते हैं। सो टीआर क्वेश्चंस और HR questions first round. Those who left to give round one interview watch our interview experience video. So जिनका भी इंटरव्यू राउंड वन बचा हुआ है वो उनको ये तीनों वीडियो देखना है, सारे क्वेश्चंस यहीं से पूछे जा रहे हैं। और ये फर्स्ट वाले वीडियो में एचआर क्वेश्चंस भी मेंशन्ड है Cognizant के, जो पूछे जा सकते हैं आपके फर्स्ट राउंड में। सेकेंड राउंड में ओनली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन राउंड है, इसके लिए भी वीडियो देखें, बहुत सारे स्टूडेंट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन राउंड बचा हुआ है अभी भी, तो आप लोग वेट करें, वो लोग शेड्यूल कर रहे हैं वन बाय वन। तो GenC का यही दो राउंड है, यही हायरिंग प्रोसेस है GenC का, दो राउंड ओनली, ठीक है। थर्ड राउंड वो लोग मिस्टेकनली भेज रहे हैं। थर्ड राउंड के बारे में बताता हूँ, this is not a part of hiring process round, by mistakenly they sent और maybe there is any technical issue in their database, उस कारण बस आपको थर्ड राउंड का मेल आ रहा है। और थर्ड राउंड का अगर आपके पास मेल आ जाता है तो इंटरव्यूअर को कुछ नहीं मालूम होता है कि स्टूडेंट का प्रीवियस क्या हुआ है, लाइक उसके क्या हिस्ट्री है, उन्होंने फर्स्ट राउंड दिया है, सेकंड राउंड दिया है, उनके रिटन एग्जाम में क्या मार्क्स है, उनके पास बस आपका रिज्यूमे होता है, तो उस रिज्यूमे के बेसिस पे आपसे क्वेश्चंस पूछते हैं। अगर टेक्निकल है तो टेक्निकल क्वेश्चंस, एचआर है तो एचआर क्वेश्चंस, या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो भी है, whatever the round. Okay, so interviewer को कुछ नहीं मालूम होता है, इंटरव्यूअर बोल रहा है कि I don't know about your लाइक जो भी आपके रिकॉर्ड है, आप कौन कौन सा राउंड दिए हो और आगे का भी मुझे नहीं मालूम है, बट मुझे जिस काम के लिए भेजा गया है, बोला गया है, वो मैं कर रहा हूँ, तो वो वैसे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। तो कल जिनका थर्ड राउंड था उनको टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे, आज जिनका थर्ड राउंड है उनको एचआर के लिए रेफर किया गया है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाली। तो आज ज्यादातर स्टूडेंट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही हुआ है थर्ड राउंड में। तो I hope आप लोग के डाउट क्लियर हो गए होंगे। For today they only did document verification again in third round, but yesterday or even today for few student they asked basic TR plus HR questions. Okay, so आप लोग प्रिपेयर कर लेना, अगर आप आपको अगर थर्ड राउंड इंटरव्यू की मेल आती है देन आपको प्रिपेयर आना है उसके लिए, क्योंकि आ, आपका लाइक यहाँ तक आए हो तो आप ऐसा नहीं है कि उसके लिए प्रिपरेशन नहीं करो और फिर आपके ऑफर लेटर आपको नहीं मिले। इंपॉर्टेंट अपडेट कुछ बता दूं, after third round direct offer letter interviewer ने बोल दिया है, वो तो कल भी एक इंटरव्यूअर ने बोला था। कोई कोई इंटरव्यूअर ऐसा बोल रहे हैं कि आप लोग वेट करो फर्दर अपडेट के लिए, मुझे नहीं मालूम है आपके रिजल्ट के बारे में, बट कुछ एचआर को मालूम होता है, वो लोग शो नहीं करना चाहते हैं पहले से, वो लोग आप वो लोग ये एश्योरेंस नहीं देना चाहते हैं कि मैं आपको ऑफर लेटर दूंगा, बट एक्चुअल बात यही है कि आफ्टर थर्ड राउंड और even second round document document verification round you will get your offer mail soon. So within ten days you will get offer, क्योंकि दिसंबर फर्स्ट वीक बहुत सारे स्टूडेंट का ज्वाइनिंग प्रेफरेंस है, तो आपको तो मिल ही जाएगा ना पंद्रह दिन पहले, क्योंकि वो लोग पंद्रह दिन का ही टाइम देते हैं आपको ऑफर को एक्सेप्ट करना है एंड रिपोर्ट करना है लोकेशन ऑफिस पे, जो भी आपका प्रेफरेंस रहा होगा, क्योंकि 90% चांस है कि वर्क फ्रॉम ऑफिस है, 10% ही चांस है वर्क फ्रॉम होम होगा। ऐसा इंटरव्यूअर ही बोला है कि हम लोग का भी डिसाइड नहीं हुआ है फाइनल, बट मीटिंग चल रहा है, तो मोस्ट प्रॉब्ली आपको फिजिकली रिपोर्ट करना होगा ऑफिस में, वर्क फ्रॉम ऑफिस होगा। Few student will also get offer after second round, will also get, so yeah so second round वाले स्टूडेंट पैनिक मत करो कि उनको थर्ड राउंड का इंटरव्यू मेल नहीं आया, सेकंड राउंड के बाद भी आपको ऑफर मेल आ जाएगा, क्योंकि सेकंड राउंड जो है वही थर्ड राउंड है, basically document verification round and third round मुझे लगता है कि वो टेक्निकल इशू के कारण ही आ रहा है, वो हायरिंग प्रोसेस का पार्ट नहीं है। तो आप लोग को क्लियर हो गया होगा। सेकंड राउंड वाले स्टूडेंट पैनिक नहीं करें, आप लोग वेट करें ऑफर के लिए। Those who not get interview mail yet, please wait, they are still sending interview mail. Yes, so 30 अक्टूबर का जिनका भी रिटन एग्जाम हुआ था एंड उनको लाइक like, अगर रिजल्ट भी आ गया हुआ है कुछ स्टूडेंट का, तो वो लोग को अभी वेट करना है इंटरव्यू के लिए, वो लोग शेड्यूल करें। जिनका रिजल्ट नहीं भी आया तीस अक्टूबर वाले स्टूडेंट का, उनको भी अभी वेट करना है, वो लोग अभी मेल भेजेंगे इंटरव्यू के लिए। Those who not taken interview for whatever reasons, they will get reschedule mail soon. Okay, so अगर आपका इंटरव्यू रिशेड्यूल शेड्यूल हो गया था बट किसी टेक्निकल इशू के कारण अगर आपने नहीं इंटरव्यू दे पाया या फिर आप अपने किसी पर्सनल रीजन के कारण इंटरव्यू नहीं दे पाए, फिर भी आपका रिशेड्यूल होगा गाइज। यस, सो वो किसी भी रीजन, कोई भी रीजन है आपका, आप इंटरव्यू नहीं अटेंड किए हो, इंटरव्यू लिंक के बाद, इंटरव्यू मेल के बाद भी, तो आपका रिशेड्यूल हो जाएगा, वो भी विद इन वीक हो जाएगा। तो ये भी आप लोग क्लियर कर लो। आज जिनका रिटन एग्जाम हुआ है थर्टीन ऑफ नवंबर को जिनका रिटन एग्जाम हुआ है, will get interview mail in next week. अगर आप एग्जाम क्लियर करते हो तो Next Week में आपको इंटरव्यू मेल आ जाएगी। So after three to four five days बाद आपको रिजल्ट आ जाएगी, उसके after two to three days आपको इंटरव्यू मेल आ जाएगी। I hope guys सारे डाउट मैंने क्लियर कर दिए है, आप लोग को भी क्लियर हो गए होंगे। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। कुछ स्टूडेंट को second round interview document verification में क्वेश्चंस थे कि आप कुछ पूछा जा रहा है, तो tenth marksheet, Aadhaar card, PAN card and about vaccination, आपने पार्शली आपका वैक्सीनेशन हुआ है या फिर आप दोनों डोज ले चुके हो वैक्सीनेशन के। फिर लोकेशन प्रेफरेंस सिक्स ऑप्शन में दो प्रेफरेंस देना है, आपको मिल जाएगा वही preference. And joining date mid December जनवरी है, किसी को first December, first week of December, third week of December भी बोला जा रहा है, तो आपको जो भी प्रेफरेंस देंगे वो आपको मिल जाएगा। I hope guys आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। कोई भी डाउट है कमेंट करके पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही डेली बेसिस पे जॉब्स अपडेट के लिए, हायरिंग प्रोसेस अपडेट के लिए, इंटरव्यू एक्सपीरियंस के लिए। Thank you, all the best.